ठीक है, चलो नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, खुशामदीद and very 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 good morning to all of you. Welcome to Haryana Adda247। दोस्तों my self Neeraj and start करते हैं आज के सेशन को। हेलो एवरीवन, कुसु आ चुकी है, रावण आ चुके हैं, रुखसाना आ चुकी है, प्रिया आ चुकी है, अजनबी हर्ष और अजनबी छोरा, अच्छा दो अलबादी छोरा। ओके गाइज, चलो बहुत अच्छी बात है। तो इसी के साथ ही हम कर रहे हैं आज के सेशन की स्टार्टिंग। तो एक बार मैसेज कर दीजिए कि कैसे हैं आप, सब बढ़िया है? तो अब स्टार्ट कर दें आज के सेशन को। चलिए तो देखते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। आंसर आप लोगों को फटाफट से करना है कि देखते हैं कि कितना अच्छे से आप लोग आंसर को कर पाते हो, क्वेश्चन कर पाते हो। ठीक है, एक बार मैसेज कर दीजिए सब बढ़िया है क्या, वीडियो वीडियो ऑडियो वीडियो सब कोई दिक्कत तो नहीं है ऑडियो वीडियो के अंदर। तो इसी के साथ ही ये रहा आज की क्लास का पहला प्रश्न आपका। आप लोगों को देना है जल्दी से जवाब और ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से बता दीजिए। बोला जा रहा है कि कॉपर, सिल्वर और आपके गोल्ड के संदर्भ संदर्भ में जो है वो आपको कौन सा कथन सही है, ये आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो कौन सा कथन सही है, सोचिए, समझिए, विचार कीजिए और जवाब दीजिए फटाक से। ठीक है, तो हर्षराज सिन्हा और good morning, good morning Ravindra, defence light Ravi और कुसु, रावण, सभी को नमस्ते, very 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 good morning. चलिए भाई, तो अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम भाई। तो कॉपर, सिल्वर और गोल्ड की बात करें, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड तीनों ही मेटल हैं, तीनों ही प्लस टू वैलेंसी शो करती हैं और तीनों ही गुड कंडक्टर होती हैं, बहुत अच्छी कंडक्टर होती हैं ये। तो भाई इनके अंदर जो क्वालिटीज़ हैं वो कौन कौन सी सिमिलर क्वालिटीज़ हैं वो आपसे यहाँ पे पूछी हैं कि भाई ये प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से अपनी प्रारंभिक अवस्था में पाए जा सकते हैं। बिल्कुल प्राकृतिक रूप से अपनी प्रारंभिक अवस्था में पाए जा सकते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। जो इनकी ओरिजिनल स्टेट होती है उसी स्टेट में ये पाए जाते हैं। फिर बोला जा रहा है कि ये आवर्त सारणी में एक ही समूह में रहते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो हम यहाँ पर कहेंगे कि C will be the right answer. क्यों? क्योंकि दोनों ही चीजें यहाँ पर जो है वो क्या बोली गई हैं, सही बोली गई हैं। हर्ष जी बिल्कुल सही है, रविंदर जी फटाफट से बता दीजिए। देखो आगे चल के हमें नए क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, तो फटाफट से आपको आंसर करना है। अगली बात की जा रही है कि भाई नोबल गैस कौन सी है। अब नोबल गैस का मतलब क्या होता है? नोबल गैस का मतलब वो गैस होती है जो बेसिकली क्या काम कर सकती है, जो कि स्टेबल होती है, जो कि अपना अष्टक पूरा करती है, जिसके पास में जो है वो अपने बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट होते हैं और जो कभी भी रिएक्शन नहीं करती। तो ऐसी गैसेस को हम लोग किस नाम से जानते हैं? नोबल गैस के नाम से जानते हैं। तो फिर भाई यहाँ पर क्या सही जवाब हो जाएगा? अब आप कह रहे हो मैडम नाइट्रोजन, आपको पता है नाइट्रोजन जो होती है ना उसकी खास चीज सुनिए, नाइट्रोजन जो होती है नाइट्रोजन फ्लूइड के रूप में है अगर। अब मैडम नाइट्रोजन तो गैस है, फिर नाइट्रोजन फ्लूइड के रूप में कैसे कन्वर्ट होगी? अरे भाई पढ़ाया तो था कि टेम्परेचर कर दो कम और प्रेशर कर दो हाई, तो जब प्रेशर हाई कर दोगे और टेम्परेचर कम कर दोगे तो यह नाइट्रोजन जो है वो किस में बदल जाएगी, यह नाइट्रोजन लिक्विड में बदल जाएगी। और आपको पता है कि नाइट्रोजन लिक्विड जो होता है ना वो क्रायोजेनिक लिक्विड के रूप में भी जाना जाता है। तो नाइट्रोजन लिक्विड को ही हम लोग जो है वो क्रायोजेनिक लिक्विड के रूप में भी हम लोग यहाँ पर जानते हैं। अब क्रायोजेनिक क्या है, याद करो, क्रायोजेनिक इंजन जो बहुत माइनस के 200, 300, 250 टेम्परेचर पर भी जो है बहुत अच्छे से काम कर सकता है, जिसके अंदर बहुत अच्छा फ्यूल यानी कि हाइड्रोजन होता है और हाइड्रोजन को जलाने के लिए जो ऑक्सीकारक है वो बेसिकली क्या रखा गया है, वो आपका ऑक्सीजन रखा गया है। तो ये चीजें भी आप लोगों को यहाँ पर जो है वो क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए।
बोलो देखिए। पर गाइस सेशन को शेयर नहीं किया गया है ना, तो एक बार फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए। इंदु अहलावत जी नमस्कार, फटाफट से बताइए कैसे हैं आप लोग। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों को बात करनी है। नमस्ते नमस्ते नमस्ते। चलिए तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा मैम? नाइट्रोजन तो नहीं होगा। फिर बोला जा रहा है हाइड्रोजन यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा क्या मैडम? हाइड्रोजन तो भाई भर भर के रिएक्शन करता है, जबकि नोबल गैसेस वो गैसेस होती हैं जो कि भर भर के रिएक्शन नहीं करती हैं, है ना। फिर बोला जा रहा है ऑक्सीकरण, अरे भाई ऑक्सीकरण तो और भी अच्छे से रिएक्शन करता है हीलियम। हीलियम के बारे में क्या जानते हो? याद करो रदरफोर्ड का स्वर्ण पत्र झिल्ली प्रयोग, किसको याद है? गोल्ड मेम्ब्रेन थियोरी, स्वर्ण पत्र झिल्ली प्रयोग, रदरफोर्ड का स्वर्ण पत्र झिल्ली प्रयोग कितने लोगों को याद है? और अगर आपको ये स्वर्ण पत्र झिल्ली प्रयोग याद है तो आपको एक चीज और पता होगी कि जब जब हमने, है ना, जब जब हमने क्या करवाया था, बिल्कुल अमोनिया का बिल्कुल यूज़ करते हैं। आपको पता है फ्रिज के लिए हम कहते थे कि फ्रिज की हवा निकल गई है, इसलिए फ्रिज जो है वो क्या नहीं कर रहा, काम नहीं कर रहा, इसकी गैस खत्म हो गई है। तो वो गैस हम लोग फिर डलवाते भी थे। तो वो जब फ्रिज में हम लोग जो गैस डलवाते थे उस गैस का नाम क्या था? वो अमोनिया ही थी, नाइट्रोजनस कंपाउंड ही है, है ना। अब यहाँ पे समझो कि स्वर्णपत्र झिल्ली प्रयोग ने जो रदरफोर्ड नामक साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने हीलियम के न्यूक्लियस के अल्फा पार्टिकल्स को लिया था, अल्फा पार्टिकल को लिया था। तो हाइड्रोजन यहाँ पर भी तुमको ये जो है वो याद रखना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा गैस के गुब्बारों के अंदर, अब गैस के गुब्बारों के अंदर जो है वो हम लोगों को कौन सी गैस को यूज करना होता है? गैस के गुब्बारों के अंदर भी हम लोग हीलियम को यूज करते हैं, कर तो हाइड्रोजन सकते थे पर फिर हमें हीलियम गैस को यूज करना पड़ता है। और हीलियम का यूज कहाँ है बताओ? देखिए जो स्विमिंग करते हैं, सी ड्राइविंग करते हैं, उनको जो गैस के सिलेंडर लेकर जाते हैं, क्या उनके अंदर भी वो लोग हीलियम को लेकर जाते हैं क्या? हाँ या ना बोलो, फटाफट से बता दो। देखिए सही बोलो गलत बोलो, सीईटी जी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहा जा रहा है कोशिका भित्ति के बिना एक क्लोरोप्लास्ट है। तो भाई कोशिका भित्ति के बिना आपको बता देती हूँ कि एल्यूरोप्लास्ट और इमाइलोप्लास्ट ये दोनों प्लास्ट कौन से प्लास्ट के एग्जाम्पल हैं? तो ये दोनों ही ना ल्यूकोप्लास्ट के एग्जाम्पल हैं। अब आप कहोगे कि मैडम ल्यूकोप्लास्ट क्या होता है, तो आपको पता होगा कि भाई प्लांट के अंदर एक स्पेशल प्रकार का सेल ऑर्गन पाया जाता है, सेल ऑर्गन पाया जाता है। और प्लांट के अंदर जो स्पेशल प्रकार का सेल ऑर्गन पाया जाता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है प्लास्टिड, यानी कि लवक। और लवक का ही एक प्रकार है जिसे हम ल्यूकोप्लास्ट या फिर अवर्णी लवक के नाम से जानते हैं। और यह अवर्णी लवक जो है वो स्टोरेज का काम करता है। और अगर ये स्टोरेज का काम करता है तो आप मुझे ये बताओ कि मैडम अगर ये स्टोरेज का काम कर रहा है तो इसके टाइप होते हैं, एल्यूरोप्लास्ट, इमाइलोप्लास्ट, है ना। तो भाई यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? बहुत तेज बारिश हो रही है, अच्छा चलो, तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा प्रोटोप्लास्ट। हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो हमारे साथ हर दिन जुड़े होते हैं, उन स्टूडेंट्स को मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगी, which is the two electron has the loss. बिल्कुल सही बात है, वेरी गुड कलोल, बहुत बढ़िया। तो भाई रिवीजन हो रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन से हार्ड, और मैं नहीं चाहती कि इनमें से एक भी प्रश्न हमारा जो है वो क्या हो, गलत हो। क्या कहा जा रहा है, विब्रियो बैक्टीरिया का आकार कैसा होता है? बैक्टीरियाज की गाइस बहुत सारी शेप होती है, है ना। संजय शर्मा जी बहुत बढ़िया, नमस्कार। चलिए अब देखिए फटाफट से जो है आ, आ, राजीत, रजीत नाम है आपका, रजीत आर्या, नमस्कार। और एक बार गाइस सेशन को शेयर कर दो और एक बार फटाफट से जो है वो अपने दोस्तों को बुला लाओ, बहुत अच्छा लगेगा, सही बता रही हूँ। विब्रियो बैक्टीरिया की बात करते हैं। विब्रियो, विब्रियो का मतलब होता है कोमा शेप। हेजा जब खाता है ना तो हेजा खाए, ऐसा बोलते हैं ना, तो हेजा, हेजा जो है वो क्या होता है, विब्रियो कॉलेरी। हेजा क्या होता है, विब्रियो कॉलेरी। अब अगर हेजा विब्रियो कॉलेरी है मतलब ऐसा बैक्टीरिया है जिसकी स्ट्रक्चर कॉलेरा जैसी है, है ना, स्पाइरल जो सर्पिलाकार संरचना का होता है वो भी नहीं होगा, ठीक है। <clears throat> क्या हो गया भाई, तो देखो <clears throat> तो बिंदु आकार का नहीं होगा, क्लस्टर नहीं है, है ना, रॉड शेप नहीं है, अल्प विराम, अल्प विराम <clears throat> मतलब कि कॉमा शेप यहाँ पर है। क्या रहेगा, कॉमा शेप बैक्टीरिया होता है हेजा का। और हेजा का नाम क्या है, विब्रियो। अब हेजा को जो खा, हेजा को खाता गया है, हेजा जिसके कारण होता है उसका नाम होता है विब्रियो कॉलेरी। कहो हाँ के ना। निशा जी सभी नए लोगों को नमस्कार, प्यार भरा गुड मॉर्निंग, आंसर कर दीजिए, है ना। देखो क्या कहा जा रहा है निशा जी, यहाँ पर कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग मूंगफली में पाया जाता है। तो देखो डाउनली मिडलवी नहीं यहाँ पर पाया जाएगा, बंट पाया जाएगा, बंट भी नहीं होगा, इक्की रोग होता है, इक्की रोग होता है जो कि आपके किसमें पाया जाता है, मूंगफली में पाया जाता है। भारती और सभी लोग बातें नहीं करेंगे, अच्छे क्वेश्चन से पढ़ लीजिए, महत्वपूर्ण है, यूजफुल है, काम आएंगे शेखर जी। तो देखिए क्या कहा जा रहा है, इक्की डिजीज, इक्की डिजीज मूंगफली में इक्की डिजीज पाई जाती है। मूंगफली को टैक्सोनॉमिकल रूप से हाइपोगोनियल रूप में वर्गीकृत किया गया है, है ना। Groundnut, groundnut is the taxonomical classification as the Arachis hypogaea is a legume plant. आपको पता है ना मूंगफली, मूंगफली में बहुत प्रोटीन होता है और मैडम मूंगफली लेग्यूम प्लांट में आती है। आपको पता है लेग्यूम प्लांट कौन से होते हैं? लेग्यूम प्लांट वो होते हैं जो अपनी जड़ों में क्या रखते हैं, अपनी जड़ों में एक बैक्टीरिया रखते हैं। कौन सा है वो बैक्टीरिया? उस बैक्टीरिया का नाम है राइजोबियम। सबसे ज्यादा सोयाबीन और मूंग, फिर बाद में मूंगफली में पाया जाएगा। कहो देखें तो मूंगफली में पाए जाने वाला रोग कौन सा है? इक्की है। अगली बात करते हैं, मानव रक्त का कितना भाग प्लाज्मा है। अब ह्यूमन बॉडी का कितना पोर्शन प्लाज्मा कवर करता है?
आपको पता है कोरोना के अंदर क्या कहते थे कि प्लाज्मा डोनेट करो। क्यों कहते थे? क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर जो इम्यूनिटी होती है ना, वो बनाकर कहाँ भेज दी जाती है? प्लाज्मा में भेज दी जाती है। तो आपकी बॉडी के अंदर जो आपकी इम्यूनिटी है ना, वो कहाँ पर उपस्थित होती है? प्लाज्मा में उपस्थित होती है। और ब्लड का 55% भाग जो है वो आपका कौन बनाता है? प्लाज्मा बनाता है। ठीक है, बताने दिया करो, आप बहुत जल्दी आंसर बता देते हो। यार ये बात तो सही बोल रहे हो तुम, है ना, मैं तुम्हें आंसर ही नहीं बताने देती हूँ। चलो वेट करूंगी अब से, सही में याद है मुझे ना, इतनी एक्साइटमेंट होती है, मैं बताऊंगी मैं बताऊंगी। <laughs> चलो ठीक है, बात तो सही कह दी तुमने, चलो इस बार तुम ही बताओगे, ठीक है। तो ये बात कर रहे हैं प्लेटलेट्स। अब प्लेटलेट्स की बात करते तो आ, इस 45% बचे हुए में आरबीसी होती है, इस 45% का 99% डब्ल्यूबीसी होती है 0.2% और प्लेटलेट्स होती है 0.8%। कहो बात समझ में आई है कि नहीं आई है? चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। चलिए क्वेश्चन आता है यो, हैं भाई, क्वेश्चन आता है यो, बहुत बढ़िया है अगर क्वेश्चन आता है तो। ठीक है मैडम, आप बहुत अच्छे तरीके से समझाते हो, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। चलो तो मैं भाई यही बात हो गई, मैं बड़ी एक्साइटेड हो जाती हूँ, अरे भाई मैं बताऊंगी मैं बताऊंगी। चलो अब मैं वेट करती हूँ, शांति बनाए रखती हूँ, इंतजार करती हूँ, तुम इसका आंसर बता दो भाई। <clears throat> ओके मिस्टर आर्या, पर गाइस सेशन को शेयर करना है, they are 42 peoples are present, but हमें हमारा 70 का आंकड़े को पार करना है। तो एक बार सभी लोग जो है वो क्या करेंगे, एक बार सभी लोग फटाफट से सेशन को क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से बता दीजिए what will be the right answer. कहिए देखिए क्या यहाँ पर कहा जा रहा है कि मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा अंग एल्ब्यूमिन पैदा करता है जो रक्त सीरम के प्रमुख घटकों में से एक है। Which of the following the organ in human body produced alum, uh, क्या बोला है, albumin, one of major component of blood serum. बता दो बता दो देखिए फटाफट से। ठीक है, टीचर नहीं, इसीलिए मैम टीचर नहीं हमारी दीदी हैं। अरे वाह, चलो भाई, हाँ जी संजय जी आंसर कीजिए, नरेंद्र जी आंसर कीजिए, निशा और कलोल दास जी। निशा कह रही है मैडम डी हो जाएगा। निशा प्लाज्मा कह रही हो? नहीं भाई प्लाज्मा तो नहीं होगा, प्लाज्मा कैसे नहीं होगा? चलो देख लेते हैं। अब बता दूं निशा आंसर कि क्या होगा, बोन मैरो? नहीं, सुनो मेरी बात, जब भी ऐसे प्रश्न आए ना और आपसे पूछे कि ये चीज एक्स चीज कौन बनाता है, है ना, और आपको आंसर नहीं आ रहा हो, तो उसमें 80% चांस होंगे। देखो 80 बोल रही हूँ मैं, टप्पे भी लगाओ तो सोच समझ के लगाना, 80% चांस होंगे कि आपकी बॉडी में मैक्सिमम चीजें प्रोड्यूस करने का काम एक ही चीज करता है, वो है ऑर्गन का फूफाजी। और फूफाजी क्यों बोलती हूँ मैं इसे अंगों का फूफाजी? क्योंकि जैसे फूफाजियों को अपने काम से ज्यादा बाकी सारे काम करने हैं, वैसे ही इस, इस, इस लीवर को भी अपने काम से ज्यादा बाकी सारे काम करने हैं, चाहे एल्ब्यूमिन बनाना हो, चाहे विटामिन्स को स्टोर करना हो, है ना, चाहे आपके जो है वो साल्ट हो गए या फिर आयन हो गए, है ना, उनको स्टोर करना हो, ठीक है, या फिर जो है वो एम्ब्रियो के अंदर जो है वो क्या बनानी हो, आरबीसी बनानी हो, या फिर जो है किडनी के लिए यूरिया का प्रोडक्शन करना हो, ठीक है, तो ये सारे के सारे काम लीवर करता है। इसलिए मैं लीवर को बोलती हूँ ऑर्गन्स का फूफाजी, क्योंकि ये फूफाजियों की तरह सारे कामों में पीछे पड़ा रहता है। समझ में आया? ये है बायोकेमिकल, ये लैब है, है ना, लैब है ये एक तरीके से। जैसे लैब में नई नई चीजें बन रही होती है ना, वैसे इस भाई साहब के अंदर भी नई नई चीजें बन रही होती है। और इसके अंदर स्पेशल चीज क्या है, इसके अंदर एक जादुई शक्तियां हैं। और वो जादुई शक्ति क्या है लीवर के अंदर? लीवर के अंदर वो जादुई शक्ति है स्टेम सेल। और स्टेम सेल भी लीवर के अंदर प्रेजेंट होती हैं। अब आप कहोगे कि मैडम ये स्टेम कोशिका जो है होती क्या है, तो स्टेम सेल वो पावर है, इन इस स्टेम सेल एक स्पेशल प्रकार की सेल है, ठीक है। मैंने स्पाइन बोल दिया गलती से, नहीं बोलना बेटा, है ना। अब समझो यहाँ पर स्टेम सेल के अंदर एक स्पेशल प्रकार की पावर है, और स्टेम सेल जो होता है ना स्प्लिन में भी, हाँ में भी होता है, वो कह सकते हो तुम, ठीक है ना। ये थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो स्टेम सेल जो है वो बेसिकली क्या करती है, इसमें वो स्पेशल प्रकार की पावर है जो क्या करेंगी, बताओ देखिए क्या करेंगी, जो नए ऑर्गन्स को डेवलप करने की पावर है इसके अंदर, नए ऑर्गन्स को, न्यू ऑर्गन को डेवलप कर लेती है ये, है ना, नए ऑर्गन बना लेगी ये। तो क्या होता है कि लीवर जो होता है ना, लीवर को अगर मान लो लीवर आपका 80% खराब हो गया, है ना, तब भी ये जो है अगर आप सही दिनचर्या रूटीन रखोगे तो आपका लीवर अगेन 100% सही हो जाएगा, है ना। क्यों हो जाएगा 100% सही? इसलिए हो जाएगा क्योंकि लीवर के अंदर स्टेम सेल होती है, इसीलिए लीवर डोनेट किया जाता है। समझ में आ गया? परसेंटेज वाइज डोनेट किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन से पौधे के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्वों में से नहीं है। फेवरेट सेल है स्टेम सेल, अरे वाह बहुत बढ़िया प्रिया, मेरी भी। शेखर ओके, हाँ जी, और शाहरुख खान, सीटी, निशा, आर्या, महेंद्र, ओमकार, गाइस एक बार सेशन को शेयर कर दो यार अगर अच्छा लग रहा है तो, है ना। अगर सब चीज़ें समझ में आ रही हैं तो प्लीज़ सेशन को शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट से। और दृष्टि जी, सैनी जी नमस्कार, अलबादी छोरा बताओ आंसर करो फटाफट से। ओमकार, देखिए कहा जा रहा है कि पौधों के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्वों में से नहीं है, तो सूक्ष्म पोषक तत्वों में से क्या नहीं है? मॉलिब्डेनम नहीं है। देखो सूक्ष्म पोषक तत्वों में से मॉलिब्डेनम आपका माइक्रो हो सकता है, है ना, मैग्नीज तो है ही है और जिंक तो है ही है, पर आपको ध्यान रखना है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम आपको अच्छे खासे अमाउंट में चाहिए सूक्ष्म लेवल में नहीं चाहिए। ठीक है मैडम, कैसे? देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है कि एक पौधे के बढ़ने और फलने फूलने के लिए उसे कई अलग-अलग रासायनिक तत्वों की आवश्यकता होती है। अब इसके अंदर सबसे ज्यादा प्लांट्स में क्या प्रेजेंट होता है? सबसे ज्यादा प्लांट में कार्बन प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है और प्रेजेंट होता है आपका ऑक्सीजन। कार्बन प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है और प्रेजेंट होता है आपका ऑक्सीजन। अब देखिए यहाँ पर है ना, इसलिए भरपूर आवृत्ति में है। अब देखो सल्फर, कैल्शियम और मैग्नीशियम जो है वो इनको कैसे चाहिए? माध्यमिक पोषक तत्व हैं। पर सूक्ष्म पोषक तत्वों में कौन आ रहा है? सूक्ष्म पोषक तत्वों में आ रहा है बोरोन, कोबाल्ट, तांबा, लोहा, मैग्नीज, मॉलिब्डेनम और जिंक। ठीक है, तो ये इतनी चीजें सूक्ष्म पोषक तत्वों में आ रही हैं। तो लिख लेना, समझ में आया कि नहीं आया? बोलते जाओ भाई फटाफट से कि चीजें क्लियर हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, है ना। In order of a plant to grow the thrives and need to a number of different chemical elements. The most important elements are carbon, hydrogen and oxygen available from the air and water, therefore in plentiful supply nitrogen, phosphorus and potassium. ठीक है, और there are three micronutrient and there the three elements और the most of the package and the fertilizer, sulphur, calcium and magnesium, secondary nutrient and boron, cobalt, copper, iron, magnesium, molybdenum and zinc it's micronutrient. ठीक है, इसमें एक चीज और ध्यान रखना कि नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम जो कि मैक्रो रूप में आपको प्रेजेंट यहाँ पर होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। अगला प्रश्न देखिए, है ना, नोट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। ओके मिस्टर अलबादी छोरा, प्रिया, शाहरुख, शार, क्या नाम है आपका, शेखर, शिव, शिवम जी, और इसके अलावा हर्ष। देखो रिवीजन हो जाएगा बहुत सारे लोगों का, तो आप बाकी तो बात समझ ही रहे होंगे। निम्नलिखित में से अनिश्चितता का सिद्धांत किसने दिया? Who among the following the gave the uncertainty principle. Uncertainty principle किसने दिया? आंसर बताना नहीं है अभी, रुकना है, क्योंकि निशा ने कहा है कि ट्रिक कुछ नहीं है निशा, ट्रिक कुछ भी नहीं है, आप बेसिक से भी करोगे तब भी आप अच्छे से कर दोगे, इसमें ट्रिक वाला कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता भाई। ध्यान रख लो ना, नाइट्रोजन और क्या बोल रहे थे यहाँ पे, फास्फोरस और पोटेशियम, ये तो मैक्रो होते हैं। बाकी जैसे कि आपका मॉलिब्डेनम हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, इसमें ट्रिक कुछ नहीं काम करती है, आपको बस दो बार पढ़ना है और अपने आप चीजें समझ में आ जाएंगी। पर हमेशा ध्यान रखना, चीजों को पढ़ते हो ना तो उस जहां पर वो चीज लिखी हुई होती है ना, उसको आंखों में बसा लो, नैनों में बसा लो, है ना। फिर क्या होता है, सामने वो चीज दिखती है तो फट से याद आ जाती है। तो ये वाली बात है। वर्नर किसकी बात कर रहे हैं? वर्नर ने जो है वो बेसिकली क्या दिया था, वर्नर ने हाइजेनबर्ग का सिद्धांत दिया था। वर्नर ने हाइजेनबर्ग का सिद्धांत दिया था। अनी और नमस्कार एक्स वाई जेड जी, बिल्कुल नमस्कार। तो हाइजेनबर्ग का सिद्धांत दिया था, है ना। तो मिल्कमैन नहीं होंगे, अर्नेस्ट रदरफोर्ड और एसन बोर्ड नहीं होंगे। अब हाइजेनबर्ग का सिद्धांत क्या है इसे भी पढ़िए भाई। पहली बात तो हाइजेनबर्ग जर्मनी के थे, उसके बाद में भौतिकी वैज्ञानिक थे। अब हाइजेनबर्ग ने अनिश्चितता के सिद्धांत की डिस्कवरी की। वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि किसी भी वस्तु की स्थिति, किसी भी कण की स्थिति, एक तो किसी भी कण की स्थिति।
और इसके अलावा उसके संवेग, दोनों को हम एक साथ सही, एक साथ एक जगह पर नहीं जान सकते। किसी भी वस्तु की स्थिति और संवेग को एक साथ पता नहीं लगा सकते। या तो आप स्थिति का पता लगा लो तो संवेग गलत हो जाएगा और संवेग का पता लगा लोगे तो स्थिति गलत हो जाएगी। तो दोनों में से आप किसी एक को ही अच्छे से पता कर सकते हो। फिर बोला जा रहा है कि है ना, हम दूसरे को जानते हैं। अब यहाँ पर यह भी ध्यान रखना कि यह सिद्धांत ना वो डी ब्रॉगली की जो द्वैत प्रकृति थी ना, कि जो चीजें हैं वो कण और प्रकाश जो है कण कण और तरंग की तरह बिहेव करता है, तो वो वाली चीज आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। पेपर तो एक दिन होगा और वो अस्सी आवर्स का कैसे बनाऊं बनेगा? पेपर तो एक दिन होगा। अरे अस्सी आवर्स का मतलब है एच आर जी कि भाई आप इतने दिन पढ़े हो, पढ़ने के बाद में इतने दिन आपने अस्सी घंटे की आपने प्रैक्टिस की और उसके बाद में आप पेपर दिए हो। कैसी बातें करते हो, इतना बच्चों सा क्वेश्चन नहीं आया आपको, ठीक है बताओ देखिए फटाफट से, है ना। तो आप अस्सी घंटे पढ़े हो, पेपर तो बाद में दोगे ना, पहले तैयारी तो करोगे, तो वही बात है। बोलो देखिए समझ में आया कि नहीं आया, हाँ या ना तो बोल दो। चलो अब आगे बढ़ जाओ, क्या कहा जा रहा है। पहले तो सेशन को लाइक करो, पहले तो सेशन को लाइक करो कि क्या होगा, जल्दी से फटाफट से। और देखो क्या कहा जा रहा है, इसका आंसर मुझे दीजिए। एटम बॉम्ब आ गया मैम, क्या आ गया भाई, एटम बॉम्ब आ गया। अरे भाई नमस्कार नमस्कार नमस्कार। चलो चलो फटाफट से बताओ रविंदर जी, ओमकार, शिवम, क्या हो जाएगा। देखो क्या कहा जा रहा है मैम जी। निशा देखो बार बार प्रैक्टिस करोगे और बार बार देखोगे ना तो चीज़ें याद होंगी। मैं तो देखो यही मानती हूँ, रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं इनका भी इसीलिए रिवीजन करवा रही हूँ क्योंकि ज़रूरी है, है ना, क्योंकि इस इस इस, इस एक पीपीटी से मैं देखना तो कितने क्वेश्चन तुम्हारे मिल जाएंगे। एक वर्तुल समान की स्थिति बोलिए, एक समान गति वर्तुल गति कर रहा है, कोई बंदा यहाँ से स्टार्ट हुआ, घूमा और वापस यहाँ पर आ गया, ठीक है, फिर घूमा और वापस यहाँ पर आ गया, फिर घूमा वापस यहाँ पर आ गया। साइंस क्या कहता है, आपसे कार्य पूछा है, कार्य क्या होता है, F S cos theta, F S cos theta. अब यहाँ पर ये जो एस है वो बेसिकली विस्थापन को बता रहा है, और विस्थापन क्या होता है, अंतिम माइनस प्रारंभिक करते हैं, मतलब कि आपकी अंतिम और प्रारंभिक स्थिति क्या हो रही है, वर्तुल गति में समान हो रही है। जहां से शुरू हुए थे वहीं पर ही तुम वापस आ रहे थे, तो जहां से शुरू हुए और वहीं पर ही अगर तुम वापस आ जाते हो तो तुम्हारा विस्थापन हो गया जीरो। अब अगर तुम्हारा विस्थापन बेटा जीरो हो गया तो ये फोर्स भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो कुल मिला के सारी चीज कितनी हो जाएगी, जीरो। तो आपके पास में किया गया कार्य वर्तुल गति में कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्योंकि एक समान गति है। कहो तो सही, बात समझ में आया कि नहीं आया है। मिस्टर अलोन क्या कहा जा रहा है कि what is the work done by the centripetal force in case of the uniform circular motion. तो सर्कुलर मोशन में क्या होता है, तो आपको पता है भाई जीरो जूल हो जाएगा, क्योंकि कार्य तो समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है मैम। ऐसे ही क्वेश्चन मिलते हैं, मिलते हैं ना रंजीत जी, तो भाई मैं भी ऐसे ही क्वेश्चन लेकर आई हूँ ताकि आपके एग्जाम की प्रैक्टिस खास हो सके, बढ़िया हो सके, अच्छे तरीके से हो सके।
अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि ई एम, ई एम का मतलब क्या है? Which of the following the electromagnetic waves in the E M spectrum has the highest wavelength. अब E M spectrum has the highest wavelength, बताइए देखिए क्या यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। पर भाई तुम लोग सेशन को ना तो लाइक कर रहे हो ना शेयर कर रहे हो। कितने लोग आज नए आए हैं, उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है ये भी बता दीजिए। और तुम सेशन शेयर करोगे नहीं तो मुझे लग रहा है कि मुझे ही अब सेशन को जो है वो क्या करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा। तो भाई वही देख लेते हैं एक बार, क्योंकि तुम तो करोगे नहीं। <clears throat> तो कोई नहीं, तुम लोग इसका आंसर दो, तब तक मैं जो है वो सेशन को शेयर करके आती हूँ, क्योंकि इसके अलावा अपने पास में कोई और ऑप्शन बचता नहीं है, है ना। तो ऐसे तो काम होगा नहीं। चलो फटाफट से आंसर करो, क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम्म, हम्म, हम्म। चलिए चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। आप लोग बोल रहे हो एक्स, है ना, एक्स, एक्सरे की बात कर रहे हो। भाई एक्सरे कैसे हो जाएगा? सबसे ज़्यादा की पूछी है कि सबसे कम की पूछी है? सबसे ज़्यादा की पूछी है। सबसे ज़्यादा रेज कौन सी होती है? इंफ्रारेड होती हैं। सबसे ज़्यादा रेज कौन सी होती हैं भाई? इंफ्रारेड होती हैं। तो ये चीज़ें भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी पड़ेंगी। कहो देखिए बात समझ में आई कि नहीं आई है, बोलते जाओ भाई फटाफट से। तो अब मैं अगले प्रश्न की बात करती हूँ। इंफ्रारेड समझते हो ना, रक्त तप्त जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। अब बताओ देखें, द्विध्रुव आघूर्ण का कुल आवेश कितना होता है? बोलते जाओ भाई। देखें द्विध्रुव आघूर्ण का कुल आवेश जो है वो कितना होता है, मैसेज करो देखें कितना होगा। क्या लगता है तुमको? द्विध्रुव दो पोलर के बीच का आवेश आपसे यहाँ पर जो है वो पूछा जा रहा है। जल्दी से बता दो कितना हो जाएगा, फटाफट से मैसेज करो। तो मैडम द्विध्रुव आघूर्ण की पूछे तो द्विध्रुव आघूर्ण ऑल ओवर अगर मैं बात करती हूँ तो कितना होगा, यहाँ पर हो जाएगा जीरो। कितना हो जाएगा? जीरो यहाँ पर हो जाएगा। निशा जी कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। बोलो देखिए फटाफट से। छह लाइक कर दिए हैं, चलो बहुत अच्छी बात है। अब तुम चाहे एक लाइक करो चाहे छह लाइक करो, अयान तो है, अयान को तो नहीं भेजेंगे फिर। चलो भाई, तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा भाई? Zero will be the right answer. चलिए है ना, अगला प्रश्न देखते हैं कि अगला प्रश्न यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है। अब इस क्वेश्चन का आंसर तो गजब होगा। आपसे बोला है लॉक, लॉक मिश्र धातु या फिर लॉक अलॉय जो होता है। मैडम फर्स्ट आंसर दिया क्या मैडम, मैंने फिर से आंसर दिया, राइट आंसर दिया। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो बहुत अच्छी बात है भाई, राइट आंसर आपने दिया है तो अभी आंसर कर दो फटाफट से।
क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा कि भाई लॉक मिश्र धातु, भाई किसके, choose the incorrect alloy the constituent metal. तो लॉक अलॉय आयरन से बनी होती है, नहीं बनी होती, गलत पूछा है इसलिए यही सही हो जाएगा। किससे बनी होती है? एल्यूमिनियम होता है और बेरिलियम होता है। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी बिल्कुल सही बात है अयान जी, है ना। किसकी बात, अब ये ज़रूरी नहीं कि यही पढ़ो, ये भी पढ़ना है कि किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, विलाटियम की बात कर रहे हैं, कोबाल्ट से बनी होती है, है ना। इटलामा की बात कर रहे हैं, एल्यूमिनियम से बनी होती है, और कंसिस्ट किसकी बात कर रहे हैं, कंडेंसेशन की बात कर रहे हैं, कॉपर से बनी होती है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर किसके बारे में बात करें, लॉक अलॉय एक ऐसी मिश्र धातु है जिसमें बासठ प्रतिशत बेरिलियम और अड़तीस प्रतिशत एल्यूमिनियम होता है। समझ आया क्या? अरे बोल तो जाओ भाई, समझ आया कि नहीं आया है? बोलो फटाफट से। तो ये बात भी यहाँ पर ध्यान रखनी, अगर समझ में आया तो एक बार मैसेज कर दो कि हाँ जी मैडम समझ में आ गया है, ठीक है, जल्दी से मैसेज कर दो। चलिए राधे राधे पीपी पंडित जी, हर्ष जी, अलोन, कलोल, शिवम, है ना, ठीक आ गया, लिख दो, बोले आ गया मैडम। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है कि भाई which of the following, मतलब निम्न में से कौन सा कारक आयनिक यौगिक की जाली ऊर्जा को प्रभावित करता है। आयनिक यौगिक की ऊर्जा की बात करें, कौन-कौन से कारक प्रभावित करेंगे, किसी भी चीज को आयन बनने के लिए कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि क्या करेंगे, प्रभावित करेंगे। अब ये आपको यहाँ पर समझना है। तो which of the following the factors affecting of the lattice energy of the ionic compound. एक बात बताओ, आयन का साइज जो है वो उसकी कैपेसिटी पे निर्भर करेगा क्या? अरे बिल्कुल करेगा। मान लो कि ये नाभिक है, इस नाभिक के पास वाली अगर किसी का आकार इतना ही होता तो नाभिक के पास में रहता तो ये और रिएक्शन नहीं कर पाता। मान लो किसी का आयन, किसी का आकार इतना बड़ा था तो नाभिक से थोड़ा और दूर रहने के कारण नाभिक का कंट्रोल उस पर कम होता। फिर उसके बाद में किसी का आकार इतना बड़ा है तो इतना बड़ा होने के कारण हो सकता है कि नाभिक उस पर और भी कम कंट्रोल रख पा रहा है, और किसी का आकार अगर इतना बड़ा है तो आकार भी किसी आयन बनने में प्रभावी है। आयन तो तब बनेगा ना जब नाभिक का इफेक्ट उस पर कम हो जाएगा। नाभिक क्या करता है कि अपने बाह्यतम इलेक्ट्रॉन के अंदर, बाह्यतम कक्षा के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है उस पर कंट्रोल करने की कोशिश करता है। अब अगर वो कंट्रोल छूट जाएगा ना तो क्या होगा, वो इलेक्ट्रॉन भागेगा। तो जितना ज्यादा आकार होगा उतना ही ज्यादा जो है दिक्कत हो जाएगी, है ना। सो सचिन जी एक तो ये हो गया। दूसरी बात करें आयन का आवेश। अब आयन का आवेश का मतलब क्या है, अब भाई कितना चार्ज लगा है, किसी पर प्लस वन चार्ज होगा, किसी पर प्लस टू चार्ज होगा, किसी पर प्लस थ्री चार्ज होगा। तो इनके चार्ज के बिहाफ, अब जैसे कार्बन है, कार्बन हर जगह क्यों पाया जा रहा है, क्योंकि कार्बन भाई प्लस फोर वैलेंसी बना रहा है, और प्लस फोर वैलेंसी का मतलब ही यही हो गया कि कार्बन भाई साहब भर भर के चाहे जहां से रिएक्शन करेंगे, है कि नहीं है बताओ। देखिए बात समझ में आई कि नहीं आई है। तो सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इससे सिंपल अवस्था हो सकती है कि किससे सिंपल क्वेश्चन हो सकता है। मैंने कल, मैं देखो अड्डा 24/7 आईएएस और पीसीएस वाले चैनल पर ना, एक चैनल है आईएएस पीसीएस, उस चैनल पर मैं आप लोगों के लिए डेली शाम को पाँच से छः एनसीईआरटी क्लास लेकर आती हूँ, जहाँ पे आपके साइंस के एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। वहाँ से हमें एनसीईआरटी पढ़ना भी आता है और तमाम सारी चीज़ें भी होती हैं। तो वो वाली क्लास लोगे ना तो आपको नई चीज़ें पढ़ने मिलेंगी। जैसे कल मैंने बच्चों को पढ़ाया उस क्लास के अंदर कि बोर आइंस्टीन, पहली बात तो ये पदार्थ की जो पांचवी अवस्था थी ना, इस पदार्थ की पांचवी अवस्था को किसने जो है वो बताया था, वो सत्येंद्र नाथ बोस ने बताया था। और उन्हीं के रेस्पेक्ट में हमने एस एन बोस मतलब बोस आइंस्टाइन यहाँ पर दे दिया। आइंस्टाइन ने इसके बारे में स्टार्टिंग में बात की थी, इसलिए आइंस्टाइन का नाम भी इसके अंदर आ गया। तीसरी चीज कि ये बोर आइंस्टाइन अवस्था बनी कैसे, ये बोर आइंस्टाइन अवस्था पता है तुम्हें कैसे बनी थी? जब आप कम घनत्व वाली, सुनना मेरी बात को, जब आप कम घनत्व वाली क्या गैसों को, जब आप कम घनत्व वाली गैसों को टेम्परेचर तो कर दोगे कम और प्रेशर कर दोगे ज़्यादा, तो जब इसको टेम्परेचर कम और प्रेशर के साथ अब जो बन गया ना, वो आपकी बोर आइंस्टाइन अवस्था बन गई। तो ये पांचवी अवस्था है, हालांकि इस पे अभी प्रॉपर काम करना बाकी है। अब तुमने कहा कि भाई मैडम प्लाज्मा अवस्था क्या होती है? प्लाज्मा अवस्था की पहली बात तो ये पदार्थ की चौथी अवस्था होती है। दूसरी चीज़ की प्रकृति में मुक्त रूप से ये अर्थ पर तो नहीं मिलती है, है ना, ये सूर्य पे मिलेंगी, तारों पे मिलेंगी। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इस, इस अवस्था के अंदर पदार्थ का यानी कि आपके मैटर का हर एक कण जो है वो हमेशा एक्साइटेड स्टेट में ही रहता है, एक्साइटेड स्टेट में ही रहता है। और आपकी जो फ्लोरेसेंट ट्यूब थी, नियॉन लाइट बल्ब थे, उनके अंदर प्लाज्मा जो है वो पाया जाता है। ठीक है, समझ में आया? कल ही समझाया था दो बार अच्छे से। तो बस मैं ये समझाना चाह रही हूँ कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको रिवाइज करते चलो, रिवीजन करना ज़रूरी है। कली करवाते हैं कली, है ना। अब पूछा क्या जा रहा है, देखो पूछा जा रहा है कि कौन सी गैस चूने के पानी को दूधिया कर देती है। अब जब हमने कली करवाई है ना, ब्लड में पाए जाने वाला प्लाज्मा अलग प्लाज्मा है, है ना बाबा जी, और इधर पाए जाने वाला प्लाज्मा अलग है, वो भी प्लाज्मा है। हालांकि जो जस्ट जेली टॉफी आती है वो जो प्लाज्मा होता है कि लाइक वो ना तो पूरी तरह से सॉलिड हो पाता है और ना पूरी तरह से लिक्विड हो पाता है, ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। ठीक है शिवम, बहुत ही बढ़िया। Glowing glass inside neon sinks and the fluorescent light are actually plasma, बहुत बढ़िया। चलिए बाबा साहब लवर बहुत बढ़िया, प्रिया यूपीएससी पासवान जी बहुत बढ़िया। ठीक है इंदू जी आपके आंसर रॉन्ग है, कोई बात नहीं ना, सीख लेंगे। अब सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बोल रहे हो, कैसी बातें करते हो यार तुम? सी ओ एच का होल ट्वाइस नहीं होता है, सी ए ओ सी ओ थ्री होता है क्या? सी ए सी ओ थ्री होता है क्या? सी ए सी ओ थ्री बताओ देखिए फटाफट से मैडम हुआ क्या? सी ए सी ओ थ्री होगा, सी ए ओ सी ओ थ्री नहीं होगा, है ना। अब हुआ क्या भाई, आप जो कली करवाते हो वहां पर जो दीवार पर आपने लगाया है वो सी ए ओ है। अब इसने प्रकृति के साथ रिएक्शन कर ली, मतलब प्रकृति की सी ओ टू के साथ रिएक्शन कर ली और उसने बना लिया C A C O three. Calcium carbonate बनने के कारण आपका जो जो आपकी दीवारों पे कलर आ जाता है, जो चमक आ जाती है, वो इस सी ए सी ओ थ्री के बनने के कारण आता है। तो ये क्या हो गया आपका कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पर, कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड का कोई यूज अच्छा है? तुम्हें पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड मैडम वैसे तो बहुत ही ज्यादा खराब है ग्लोबल वार्मिंग के टाइम पे, है ना। अच्छा सचिन जी, आप विन क्लासेस वाले स्टूडेंट हो, आपको कैसे मिली ये क्लासेस सचिन जी, कहाँ से कहाँ से पता लगा आपको कि मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ? एक और चीज समझो, कार्बन डाइऑक्साइड की अच्छी चीज मैडम एक ही अच्छी चीज है कि यह आग बुझाने में सहायक है। क्या करने में? आग बुझाने में क्या है भैया? सहायक है। मैडम कोई रिएक्शन, अरे भाई वो तुम्हारा अग्निशामक जो यंत्र होता है उसके अंदर मीठा सोडा रखा होता है इन लोगों ने और साथ में रखी होती है एच टू एस ओ फोर। अब जिस दिन आग लगेगी उस दिन उसको तोड़ोगे, तोड़कर तुम उसमें प्रेशर अप्लाई करोगे तो तोड़ा तो ये एच टू एस ओ फोर ना कांच की नली में होता है, इसके साथ मिल जाता है और मिलकर क्या बनाता है, इसके साथ मिलकर N A two S O four बनाएगा, साथ में एच टू ओ बनाएगा और साथ में बनाएगा सी ओ टू। और जब ये सी ओ टू बन जाती है तो ये रिलीज होती है और आग बुझाने में सहायक है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो सबसे ज्यादा जो गैस रिस्पॉन्सिबल है वो यही गैस रिस्पॉन्सिबल है। तो ना ऑक्सीजन ना हाइड्रोजन, यहाँ पर सही जवाब रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड। चलो बताओ भाई फटाफट से। अच्छा इंस्टाग्राम पर मैसेज किया है, ठीक है देख लेंगे भाई, बिल्कुल देख लेंगे, है ना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, और के बैक्टीरिया की एक सामान्य विशेषता बताओ। और के बैक्टीरिया बड़ा ही फेमस है, पहले तुम मुझे आंसर बता दो फिर मैं तुम्हें आंसर बता दूंगी। हाँ पर अगर तुम्हें सही में क्लास समझ में आ रही है, सही में क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, तो एक बार सेशन को लाइक और दिल से एक बार सेशन को शेयर जरूर से कर दीजिएगा, है ना। अब अगला प्रश्न देखते हैं, और कई लोग नए भी होंगे आज के सेशन में, तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि हर दिन यही क्लास होती है ग्यारह से बारह। तो अगर आप नए हैं, रैंडमली अगर आप क्लास देख रहे हैं, तो आपको मैं बता दूं कि इसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर दिन ग्यारह से बारह साइंस की क्लास ये होती है। चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, मैं गारंटी देती हूँ पेपर में क्वेश्चन फंसेगा। आप कह रहे हैं कि आरके बैक्टीरिया की विशेषता, आरके बैक्टीरिया की विशेषता कोशिका झिल्ली की संरचना तो जैसी होती है वैसी ही होती है भाई, है ना। फिर बोला जा रहा है सेल दीवार की संरचना नहीं बाबा, फैटी एसिड सिंथेसिस करता है। ये क्या करता है? फैटी एसिड सिंथेसाइज करता है archaebacteria. Then we can say guys the C will be the right answer. Alon ji देखो हो गया ना गलत। अयान कल थे क्लास में इसलिए अयान का सही हुआ, शिवम कल थे क्लास में इसलिए शिवम का सही हुआ, और हर्ष कल थे क्लास में इसलिए हर्ष का सही हुआ। पर शिवम, अयान और ये एक बार बताओ कि अगर इस सेशन को मैं दस पंद्रह दिन बाद भी लेकर आती ना तो तुम भी गारंटेड इस क्वेश्चन को गलत करते। कहो देखें करते कि नहीं करते? करते ना। तो बस इसलिए मैं कहती हूँ कि रिवीजन जरूरी है। अब देखो अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है, टमाटर का लेट ब्लाइटर के कारण होता है। तो लेट ब्लाइट मतलब जो टमाटर का लेट ब्लाइटर डिजीज है ना वो किसके कारण होता है? प्रिया क्यों लाई हूँ बेटा, समझो यहाँ पर, यहाँ पर इसलिए लाई हूँ क्योंकि यही क्वेश्चन अगर बीस पच्चीस दिन बाद में लाती ना तुम्हारा पढ़ा हुआ सब बेकार, क्योंकि तुम गलती करते। अब आज पढ़ लिया ना, अब जब मैं बीस पच्चीस दिन बाद में लाऊंगी ना तब तुम गारंटेड जो है वो क्वेश्चन को नहीं भूलोगे।
बताओ। देखिए वो बहुत ज़्यादा फायर के लिए तो ऑब्वियस हम नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत के लिए अचानक से रैंडमली हम लोग कर सकते हैं ना, बहुत ज़्यादा में तो रिस्क हो जाएगा। तभी तो वो, वो जो क्या होती है वो आ, अरे वो नहीं नहीं शिवम जी, इंसान की वो फितरत है, वो भूलेगा। टमाटर का लेट ब्लाइटेड डिजीज, अब ये तो हमें पता ही नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस, फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस। जब मुझे चीज़ें अजीबोगरीब नाम याद नहीं होते ना तो मैं ऐसे राग में गाती हूँ उनको। कैसे गाती हूँ? फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस, फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस। अब लिखना तो है नहीं, पर जिस दिन फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस आपकी आंखों के सामने आएगा उस दिन वो राग अपने आप आपके अंदर से निकलने लगेगी। फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टस पढ़ के देखो, फाइटोफ्लोथा कैक्टोरम तो नहीं पढ़ाया था मैडम ने, फाइटोफ्लोथा तो याद रहेगा, कैविवोरा भी नहीं पढ़ाया था, फिर याद आएगा फाइटोफ्लोथा इन्फेस्टन। तो इस तरीके से चीजें याद हो जाएंगी, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन देखो ह्यूमन टेंडेंसी है, ऐसे क्वेश्चन याद करना ना थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को मैं तो ऐसे याद करती हूँ, देखो सबकी स्ट्रेटजी अलग होती है, सबके याद करने का तरीका अलग होता है। मैं कुछ ऐसा करती हूँ, अगर मेरा तरीका आपके लिए यूजफुल हो तो मैं बता रही हूँ, ऐसा नहीं कह रही हूँ कि तुम भी ऐसा ही करो, है ना। अगला क्वेश्चन देखो, बोला जा रहा है कि किस रोग को गेहूं का हत्यारा या फिर आप कहते हो किलर डिजीज ऑफ वीट कहा जाता है। कौन है भाई किलर डिजीज ऑफ वीट? तो फ्लैग स्मट है, या फिर स्टेम रस्ट है, या फिर लूज स्टम है, या करनाल बंट है। पर आप ना सेशन को शेयर नहीं कर रहे हो यार, मजा नहीं आ रहा। अच्छा चलो छोड़ो यार, आप तो आंसर कर दो, फटाफट से आंसर कर दो कि क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, what will be the right answer. ठीक है, जल्दी से बताइए फटाफट से, रैप हो गया, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तना, स्टेम रस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्टेम जो है रस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल रिवीजन कर देते हो क्लास में, याद रहता है और मैं खुद से भी रिवाइज कर लेता हूँ, भूलने का चांस बहुत कम है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलिए निशा दी अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है, रेप्टाइल्स के अंदर जो किडनी होती है वो कौन सी होती है। अब रेप्टाइल्स की किडनी, आर्या जी, आर्या जी का शायद पहला क्लास है क्या यहाँ पे, अलोन, अलोन वॉलकर जी और वो अलबाली नहीं दिख रहे, अलबेला अलबाली कौन तो थे। ठीक है मीनाक्षी बेटा लेट आई हो ना, क्लास ग्यारह बजे स्टार्ट होती है। ठीक है, तो स्टेम रस्ट वहां पर ध्यान रखना। अब देखो क्या कहा जा रहा है कि सरीसृपों में किडनी होती है, तो रेप्टाइल्स हैव किडनी, तो रेप्टाइल्स में मेसोनेफ्रिक होती है या फिर आपका यूनी जो है पेपिलरी होती है या फिर मेटाफेरिक होती है या फिर नन ऑफ this. तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है मेटानेफ्रिक होती है। कैसी होती है? मेटानेफ्रिक जो है वो रेप्टाइल्स के अंदर जो किडनी है वो मेटानेफ्रिक होती है। ठीक है, ओके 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 आर्या प्रिया, चलो भाई फटाफट से आगे बढ़ जाते हैं। मीनाक्षी जी कैसी हैं आप? चलिए मेटानेफ्रिक होती है, सरीसृपों में मेटानेफ्रिक किडनी होती है। मेटानेफ्रिक अडल्ट एमनियन के जो काम होते हैं वो गुर्दे के होते हैं और जननांग जो है वो इनसे अलग होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है भाई कि निम्न में से किस वर्ग में दुग्ध ग्रंथियां पाई जाती हैं? दुग्ध ग्रंथियां किसमें पाई जाएंगी? मैमरी, मैमरी ग्लैंड्स किसमें पाए जाएंगे? हाँ जी, अच्छा आप मिस्टर एक्स वाई जेड हो, अरे रे रे रे, ठीक है ठीक है ठीक है, फिर तो ठीक है, है ना। चलिए बताइए फटाफट से थ्योरी एक बार करवा दीजिएगा। हाँ मैं सोच रही हूँ कलोल जी एक बार इसके बारे में पढ़ा दूंगी, पर मैं ये पढ़ाऊंगी चंडीगढ़ पुलिस वाली क्लास में। आपको बता देती हूँ शाम को एक क्लास और होती है, ठीक है ना। तो शाम को जो है एक क्लास और होती है और वो क्लास जो है वो बेसिकली होती है पाँच से छः, तो शाम वाली क्लास भी देख लीजिएगा, ठीक है। मैं बहुत अच्छी हूँ मीनाक्षी, अब पढ़िए फटाफट से। चलिए बताओ देखें क्या कहा जा रहा है कि मैम देखो दुग्ध ग्रंथि, अब यहाँ लिखा है सभी स्तनधारी और फिर लिखा है सभी कशेरुकी। जरूरी नहीं है कि सारे वर्टिब्रेट्स के पास सारे वर्टिब्रेट्स मैमल हो, सभी के पास में दुग्ध ग्रंथियां हो ही, ऐसा जरूरी नहीं है। तो आप ऑल वर्टिब्रा नहीं कर सकते हो। अरे कैसे कर सकते हो ऑल वर्टिब्रा? अंजना भी जी जरूरी नहीं है हर बार जो है ऑल, ऑल तो दे ही नहीं रखा ना, तो हर बार जरूरी नहीं है सरकारी ऑप्शन ही सही हो जाए। फिर बोला जा रहा है यहाँ पे कि सभी स्तनधारी, और इसमें तो ऑल ऑफ this they भी नहीं रखा, तुम कैसे कर रहे हो आंसर? फिर बोला जाए सभी अपरा, अपरा का मतलब हो गया जिसके पास प्लेसेंटा है, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है कि जिसके पास प्लेसेंटा है वही दुग्ध ग्रंथियां रखते हो, तो ये भी नहीं होगा। सभी प्रोथे, प्रोटोथियंस भी नहीं होंगे, यहाँ पर हो जाएंगे जितने भी मैमल्स हैं। मैमल्स नाम ही इसलिए रखा गया ना क्योंकि उनके पास स्तन ग्रंथियां हैं, सीधी सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? We can say guys the B will be the right answer. अगला प्रश्न क्या कहा जा रहा है, एक सामान्य दृष्टि वाला वयस्क जो है, अ, के लिए न्यूनतम स्पष्टतम जो है वो दूरी कितनी होती है? सामान्य दृष्टि वाले वयस्क के लिए पूछा है कि न्यूनतम कितनी हो जाएंगी, तो ये आप लोग बता दीजिए भाई कितनी हो जाएंगी। हो चलिए भाई फटाफट से, क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा? आंसर बताओ। सामान्य दृष्टि का वयस्क पूछा है तो कितनी हो जाएगी भाई? आप सामान्यतः कितनी देखते हो? बोलो बोलो फटाफट से कितनी देखते हो भाई? तो मैम सबको पता है कि भाई आपकी आंखें अगर सही हैं तो 25 मीटर तक का आपको देखना बनता है, है कि नहीं है? कब लगेगी मैम? 5 बजे शाम को 5 से 6 चंडीगढ़ पुलिस की क्लासेस होती हैं, उस क्लासेस में ज़रूर आइए शाम को 5 से 6, शाम 5 से 6। फिर यहाँ पर क्या हो गया, 25 metre will be the right answer. Next question पूछा जा रहा है कि निम्न में से किसे प्राकृतिक हत्यारी कोशिकाएं कहा जाती है? Also the natural killer cell. तो नेचुरल किलर सेल जो है वो आप लोग किसे कहते हैं, यही आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नेचुरल किलर सेल आप किसे कहेंगे। तो आप क्या थ्रोम्बोसाइट को कहेंगे, या फिर आप लोग जो है वो मोनोसाइट्स को कहेंगे, या फिर आप लिम्फोसाइट्स को कहेंगे, या फिर आप न्यूट्रोफिल्स को कहेंगे। तो ये सारे के सारे किसके टाइप हैं, ये तो शायद आपको भी पता होगा कि ये सारे के सारे जो है वो किसके टाइप हैं। ये सारे के सारे डब्ल्यूबीसी के एग्जाम्पल हैं।
और अगर हम बात करते हैं डब्ल्यूबीसी की, तो वो कौन सी कोशिकाएं होती हैं जो नेचुरल रूप से किसी और कोशिका को मार सकती हैं? तो मैडम देखो इम्यूनिटी कौन बना रहा है? मैडम ल्यूकोसाइट, लिम्फोसाइट बना रहा है। इम्यूनिटी कौन बना रहा है? लिम्फोसाइट बना रहा है, है ना। तो भाई लिम्फोसाइट बना रहा है तो लिम्फोसाइट ही नेचुरल जो है वो किलर सेल हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि इन्होंने इम्यूनिटी बनाई। मोनोसाइट्स क्यों होंगे बेटा? जो जो इम्यूनिटी बना रहा है, जो किसी और को मारने में सक्षम है, किसी और को मारने में लिम्फोसाइट सक्षम है, इसीलिए हम इन्हें नेचुरल किलर, किलर सेल कहते हैं। टप्पे लगाइए नहीं, आराम से आंसर कीजिए। अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि अंडवाहिनी का अंतिम भाग क्या कहलाता है? अंडवाहिनी क्या होती है? पहले तो आपको ये पता होनी चाहिए कि अंडवाहिनी जो है वो हम कहते किसको है। आपकी जो फैलोपियन ट्यूब होती है ना, देखो ये तुम्हारा यूट्रस है, इस यूट्रस तुम्हारा मतलब फीमेल्स में ही प्रेजेंट होगा, मेल में नहीं होगा। अभी बता रही हूँ, कल को एक स्टूडेंट मुझे आके पूछ रहा था कि मैडम लड़कों में यूट्रस कहाँ पर होता है? अरे भैया लड़कों में यूट्रस नहीं होता है, अगर यूट्रस होता तो लड़के बच्चे नहीं पैदा कर रहे होते, है ना। कैसी बातें करते हो। तो भाई मेल्स में जो है वो नहीं होता है। अब ये आपकी फैलोपियन ट्यूब है जिसे अंडवाहिनी, डिंबवाहिनी के नाम से जाना जाता है, और इसका जो अंतिम भाग होता है उसे हम इस्थमस के नाम से जानते हैं। एम्पूला नहीं, ऑस्टियम नहीं, और थैलेमस तो किसी भी हाल में नहीं। समझ आ गया? चलिए भाई अब अगली बात करते हैं। ये देखो यहाँ पर जो बोला जा रहा है, ये जो दिखाई दे रही है दोनों तरफ left hand side and right hand side, ये ओवरीज होती हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं? ओवरीज यहाँ पर जो है ये हो जाएंगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। नहीं सही है, मैं सही में पूछा था आज के दो साल पहले और मेरा दिमाग खराब हो गया। पहले तो मुझे लगा कि लड़का मजाक कर रहा है, फिर मुझे पता लगा कि भाई ये सही में भाई साहब को पता ही नहीं है, है ना। तो फिर उन्हें समझाना पड़ा कि अगर ऐसा ही होता तो लड़कों को भी फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल हो रहा होता, फिर लड़कों लड़कियों में अंतर क्या हो जाता है ना। जो लड़कियां महान आज हो रही हैं या फिर कहते हैं कि भाई बहुत पेन को सहन कर सकती हैं, तो वो क्यों कर पा रही हैं? क्योंकि उनके पास वो सारी कैपेसिटी है, है ना। तो ये वाली बात है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तुम में से भी ऐसे कोई भाई साहब अगर चिंता में हैं मग्न कि मैडम कहाँ पर होता है, तो भैया नहीं होता है, मत ढूंढो। ठीक है, चलो नमस्कार जी। पर आपको मैं बता दूं हरियाणवी छोरा जी, क्लास अपनी कितने बजे स्टार्ट होती है? ग्यारह बजे स्टार्ट होती है। अभी मंथ एंड सेल चल रहा है। मंथ एंड सेल का मतलब होता है डबल वैलिडिटी और पैसे डाउन हो जाएंगे, है ना, पैसे भी कम हो जाते हैं। तो आपने अगर अभी तक भी adda247 का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है तो पहले तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करो। ठीक है, अब अगर एप्लीकेशन की बात करते हैं, जैसे ही एप्लीकेशन डाउनलोड किया ऑल कोर्सेज की लिस्ट में गए, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है? स्टेट एग्जाम, इस पर क्लिक करो। स्टेट एग्जाम को जब नीचे जाओगे तो नीचे से चौथे नंबर पे दिख रहा है हरियाणा, हरियाणा पे क्लिक करो। अब आप चाहे ग्रुप सी, ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो, हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहे हो, आप इनमें से किसी पे एक पे भी क्लिक कर लो। इत्थे दिख रहा है तोड़ा हरियाणा महापैक। अब हरियाणा महापैक की खूबसूरती क्या है इसे भी समझ लो।
अभी चल रही है डबल वैलिडिटी, यानी कि मैडम जो बैच एक, एक साल के लिए वैलिड होता था अब ये वैलिड हो गया है कितने साल के, के लिए, दो साल के लिए, मतलब कि चौबीस महीने के लिए। इसमें आपके कौन कौन से एग्जाम कवर हो रहे हैं वो भी देख लो। ग्रुप सी, ग्रुप डी और पुलिस के अलावा आपका हरियाणा कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर, ग्राम सचिव, फूड इंस्पेक्टर, पंचायती राज, सीएचएसएल, सीजीएल, एचएससी के जितने भी एग्जाम है सारे कवर हो जाएंगे। मैडम कैसे परचेस करना है, और तुम्हें पता है रेट भी डाउन हो चुकी है। इतने सारे एग्जाम्स को कवर करने के लिए बाय now के ऑप्शन पे क्लिक किया और जैसे ही बाय now के ऑप्शन पे क्लिक किया तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि आपको एक कूपन कोड यूज करना है। फटाफट से मैसेज कर दो कि कूपन आपको कौन सा यूज करना है। कूपन यहाँ पर आप यूज करेंगे वाई सिक्स नाइन एट और अप्लाई करेंगे। जैसे ही अप्लाई किया ये बैच पड़ गया आपको नौ सौ उन्नीस रुपए का। कितने का? मात्र और मात्र नौ सौ उन्नीस। पर नौ सौ उन्नीस रुपए भी तुमको देने नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप कोड यूज करोगे ना वाई सिक्स नाइन एट, ये कोड यूज करने पर ये अठहत्तर परसेंट डिस्काउंट के साथ नौ सौ उन्नीस रुपये तो मिल ही ना है, पर इस कोड को यूज करने के लिए आप लोगों को कुछ वो भी मिलता है, कूपन वाउचर मिलता है। और कूपन वाउचर मिल जाएगा ना जब, तब क्या होगा, तब ये बैच पड़ेगा आठ सौ अस्सी रुपये या शायद आठ सौ अट्ठारह रुपये का, है ना। तो भाई आठ सौ रुपये के लमसम ये आपको बैच पड़ेगा। और अभी ये ऑफर वैलिड बस दो तीन दिन के लिए, ये आज तीस हो गई, इकतीस और एक के लिए, एक भी नहीं, है ना। बच्चों के क्वेश्चन तो देखिए आप, सॉरी मैंने देखा नहीं। मैम वीकली क्लास लेकर आओ। क्यों भाई वीकली क्यों क्लास लेकर आऊँ, तुम्हें डेली मुझसे पढ़ने में जोर आ रहा है, हैं? धन्यवाद, बहुत बहुत बढ़िया। शाम को मिलेंगे। और क्या पूछ रहे हो तुम, ग्रुप डी की तैयारी करनी है तो मिस्टर रविंदर जी, इसीलिए ये बैच बता रही हूँ मैं आपको कि अगर आपको ग्रुप डी की तैयारी करनी है तो आप बिल्कुल जो है वो आप कर सकते हो और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। फिर भी कोई डाउट है तो बता दीजिए। हाफ एन आवर पहले लिया है तो भाई देखो, मैं पहले ही कहती हूँ, अगर आप किसी भी फैकल्टी का कोड लगाते हैं या जैसे भी आप महापैक लेते हैं योगेश जी, आप उन फैकल्टी से एक बार बात ज़रूर कर लीजिए, ये थोड़ा अच्छा रहेगा, है ना। तो ये वाली बात है। फ्री में पढ़ेंगे बिल्कुल पढ़ लीजिए, पर अगर किसी को सही में तैयारी करनी है तो आप आराम से इस तैयारी को कर सकते हैं। योगेश जी फिर भी आप कोई चिंता मत करो, आप ऑफलाइन कमेंट मुझे कर देना, मैं आपको वहाँ पर जवाब दे दूंगी। मैं तो बहुत अच्छी हूँ एस्पिरेंट जी, परंतु आप लेट हो गए, ठीक है। तो ये बैच जो महापैक है मात्र आठ सौ रुपये में चौबीस महीने के लिए मिल रहा है, तो इससे बेटर चीज़ आपकी नहीं हो सकती। और महापैक है तो टेस्ट सीरीज़ भी मिलेगी, ई बुक्स भी मिलेगी, तो ये भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट आपका है। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप लोग जो है हाँ, मेरी ही क्लासेस मिलेंगी महापैक में, मेरी ही क्लासेस मिलेंगी, है ना, ये भी ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि आज तो लेट हो गए, कोई बात नहीं राकेश जी, क्लास ज़रूर देखना, इंपॉर्टेंट क्लास थी। और पाँच बजे अब मैं मिलूंगी आपको चंडीगढ़ पुलिस के लिए नए प्रश्नों के साथ में, है ना। तो चंडीगढ़ पुलिस वाली क्लास में कौन-कौन आएगा, जो कि शाम को पाँच बजे होने वाली है, इसी पाँच बजे नहीं यार, छः बजे, सॉरी मैं कैसे बोल रहा हूँ, चंडीगढ़ पुलिस की क्लास होती है छः से सात। I S P C S वाले चैनल पर जो एन सी ई आर टी वाला थियोरी वाला पोर्शन पढ़ना चाहते हैं तो वो क्लास होगी आपकी पाँच से छः, और जो चंडीगढ़ पुलिस कांस्टेबल पे है वो क्लास है छः से सात। तो उम्मीद करती हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एक लाइक कम पड़ रहा है उसे कर दीजिए। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।